नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 25 दिसंबर को जो है वो किसानों को, खासतौर पे यूपी के किसानों से वो ये पूरी की पूरी बातचीत करने जा रहे हैं, जिसमें अगर आप पूरे उत्तर प्रदेश में देखें तो ढाई हजार से अधिक कार्यक्रम होंगे। इसमें बताया जा रहा है कि अकेले अवध में 377 जगहों पर जो है वो ये कार्यक्रम किए जाएंगे। 25 दिसंबर अपने आप में खास दिन तो होता ही है, लेकिन अगर आप बीजेपी और खास तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस दिन को चुनने के पीछे की वजह समझें और उत्तर प्रदेश को क्यों चुना गया ये भी समझें, तो एक नाम अपने आप जहन में आ जाएगा, वो नाम है पंडित अटल बिहारी वाजपेयी का। जी हां, स्वर्गीय हैं। और किस तरह से लखनऊ हो या लखनऊ से इतर भी हम कई जगहों का जिक्र करें, वैसे तो पूरे भारत में ही उनके नाम को लेकर के आप लोगों के दिल जीत सकते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश बहुत ज़्यादा स्वाभाविक हो जाता है क्योंकि वो उत्तर प्रदेश से ही थे। और ऐसे में जिस तरह का इस वक्त पे एक तस्वीर बनी हुई है किसानों को लेकर, खासतौर पे पंजाब और हरियाणा के किसान जो लगातार विरोध इस वक्त पे कर रहे हैं, चाहे वो दिल्ली के अलग-अलग इलाके ही क्यों ना हो, खासतौर पे मैं बॉर्डर एरियाज की बात कर रहा हूं, लेकिन उन सारे किसानों से इतर प्रधानमंत्री ने चुना है उत्तर प्रदेश के किसानों से बातचीत करने को। और खास तौर पे वो उस दिन जो है किसानों के बीच ये क्लियर करते हुए नजर आएंगे कि आखिर इस कृषि बिल जो ये तीनों के तीनों जिसका विरोध जो है वो किसान कर रहे हैं, उसके फायदे क्या-क्या हैं, उन जो किसान विरोध कर रहे हैं इन तीनों बिलों का, उनमें कहां क्लैरिटी और कहां जो है सारी की सारी चीजें जो हैं गड़बड़ा रही हैं। हालांकि प्रधानमंत्री इस तरह की बातें अलग-अलग फोरम से कर चुके हैं। हमने फिक्की से भी देखा था कि उन्होंने इस तरह की बातें की थी, किसानों को आ, सही चीज बताने की कोशिश की थी। इसके अलावा उनके जो मंत्री हैं जिनको उन्होंने जिम्मा दे रखा है, जिसमें दो तीन नाम बहुत अहम हो जाते हैं, narendra singh tomar हों, पीयूष गोयल हों, या फिर अमित शाह खुद हों, या फिर Rajnath Singh for that matter, इनको जिम्मेदारी, राजनाथ सिंह को बहुत ज्यादा नहीं कहूंगा क्योंकि राजनाथ सिंह एक या दो बैठकों में ही मौजूद रहे, इसके अलावा वो एक्टिव तौर पर इन सारी चीजों पर नजर रखते हुए नहीं नजर आए। लेकिन अमित शाह हों, अमित शाह ने तो इंडिविजुअल लेवल पर भी बातचीत की है, और narendra singh tomar बाकायदा कृषि मंत्री और पीयूष गोयल तो लगातार किसानों से वन ऑन वन बातचीत भी कर रहे हैं, लेकिन उनसे कुछ निकल कर नहीं आ रहा है। और इसीलिए प्रधानमंत्री जहां भी जा रहे हैं वहां से एक बात उनकी जुबान से जरूर निकल रही है और वो किसानों को लेकर बातचीत है। चाहे उन्होंने एएमयू में भी बोला तो उन्होंने एक तरह से ये कोशिश जरूर की कि डिस्टर्बिंग एलिमेंट्स इस दौरान बहुत ज्यादा हैं, इस दौरान ऐसे लोग बहुत ज्यादा हैं जो भ्रम फैला रहे हैं और देश को अगर आगे बढ़ाना है तो इन सारी की सारी चीजों को पीछे रखना पड़ेगा। तो बात चाहे एएमयू की हो, बात चाहे उनके वाराणसी दौरे की हो, बात चाहे गुजरात दौरे की हो, वहां पे कच्छ से, कच्छ में सिख किसानों से बात की तो वहां पर भी इस तरह की बातचीत उन्होंने की। तो ये सारी की सारी चीजें कुल मिलाकर समराइज्ड वे में अगर मैं इसमें आपके सामने इसको रखना चाहूं तो प्रधानमंत्री हर जगह से ये बातें कर रहे हैं। अब 25 तारीख को ये बातें कितनी अलग होगी, क्या प्रधानमंत्री की बातचीत में कोई मॉडिफिकेशन होगा, क्या किसानों को लेकर वो थोड़े से फ्लेक्सिबल होते हुए नजर आएंगे, या फिर एक बार फिर प्रधानमंत्री वही कहेंगे जो वो अब तक कहते आ रहे हैं, जिसका तर्जुमा यह है कि प्रधानमंत्री का कहना यह है कि किसानों के बीच कंफ्यूजन बहुत ज्यादा फैलाई जा रही है, उनके बीच गलत बातें बहुत ज्यादा बताई जा रही हैं और ये कोई नहीं बता रहा है कि इन बिलों से फायदे क्या-क्या होने वाले हैं। प्रधानमंत्री कार्यालय इसको लेकर के ट्वीट भी करता रहा है लगातार, जिसमें वो डिफ्रेंसिएशन दिखाता है कि ये पहले स्थिति थी, ये अब होगी, ये गलत बताया जा रहा है और सही बात ये है। तो तमाम तरह की कोशिशें हैं, देखते हैं 25 तारीख का दिन कैसे अलग होता है। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए।